हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप चेंज इन OPEN INTEREST को देख के ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो, क्योंकि अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो तो वहाँ पे OPEN INTEREST तो मैटर करता है, लेकिन OPEN INTEREST से ज़्यादा मैटर करता है चेंज इन OPEN INTEREST, क्योंकि ये आज हमें दिखाता है कि आज के दिन जो पुट WRITERS हैं और कॉल WRITERS हैं उनका कैसा व्यू है मार्केट को लेके, कौन ज़्यादा स्ट्रांग है ऑन अ पार्टिकुलर डे। उससे हमें एक आइडिया मिल जाता है कि आज के दिन हमारा इमीडिएट सपोर्ट लेवल कौन सा रहने वाला, हमारा इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल कौन सा रहने वाला, और फिर हम उसके बेसिस पे आसानी से ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। इसलिए चेंज इन OPEN INTEREST का समझ भी होना जरूरी है जितना हमें OPEN INTEREST का समझ होना चाहिए। तो हम इस वीडियो में इसी के ऊपर बात करते हैं। तो यहाँ पे हम चेंज इन OPEN INTEREST के डेटा को लेते हैं और इसके बेसिस पे हम देखते हैं कि हम आज बैंक निफ्टी यानी ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ सितंबर 2022 को कैसे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते थे। अब देखिए, ये आपका हर एक 15 मिनट पे अपडेट होता है, लाइव मार्केट में अपडेट होता है, और ये डेटा आपको कहाँ से मिलेगा उसके बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको इसको समझना जरूरी है। तो देखिए, जब मार्केट ओपन हुआ 9:15 से लेकर 9:30 के बीच में क्या हुआ, यहाँ पे हमें लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिला है बैंक निफ्टी में। तो चलिए अब हम बैंक निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं, देखते हैं कि अगर वहाँ पे हमें कुछ ऐसा मिल रहा है तो हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो पहला 15 मिनट हम यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं लेंगे, थोड़ा सा हम वेट करेंगे। और जैसे हमने पहला 15 मिनट वेट किया, क्योंकि ये 5 मिनट वाला चार्ट है, हमें 3 कैंडल यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। तो तीसरा कैंडल यहाँ पे आपका रेड फॉर्म हो गया है और अभी सेंटिमेंट भी निगेटिव है, और अगर हम अगेंस्ट द ट्रेड बाय करते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो सकता है। और यहाँ पे तीसरा कैंडल में हमें स्ट्रेंथ भी नहीं दिख रहा है। तो लॉन्ग बिल्डअप होने के बावजूद भी यहाँ पे जो बाई साइड की तरफ ट्रेड है उसको यहाँ पे हम अवॉइड करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे, उसको यहाँ पे हम अवॉइड करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमने लॉन्ग बिल्डअप के बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट नहीं किया। अब हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि आगे हमें शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा है और ट्रेंड भी निगेटिव है, मतलब शॉर्ट बिल्डअप के लिए जा सकते हैं अगर निगेटिव कैंडल में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिलता है तब। और ये काम कब हो रहा है, 9:31 से ये काम स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे हम पहला कैंडल को देखते हैं, तो यहाँ पे हमें ज़बरदस्त रेड कैंडल दिखा है और ये काफ़ी हद तक कौन सा कैंडल बनाया है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये एग्जैक्ट तो नहीं, लेकिन काफ़ी हद तक बियरिश इनगल्फिंग कैंडल जैसा बनता हुआ दिख रहा है। और ये हमें क्या दिखा रहा है, ये हमें दिखा रहा है कि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो काफ़ी हद तक स्ट्रांग है। तो यहाँ पे हम change in open interest data को ले रहे हैं, उसके साथ साथ हम कैंडल स्टिक के स्ट्रेंथ को भी एक साथ स्टडी करते हुए तब यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट कर रहे हैं। और कैंडल का स्ट्रेंथ हमें बता दिया कि आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ इनिशिएट कर सकते हैं पोजीशंस, और यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे वो करेंगे हम 38,900 के करीब। तो यहाँ पे हम 38,900 करीब सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और अगर आपको ऑप्शंस में ट्रेड करना है तो यहाँ पे आप 39,000 के पुट ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर कर सकते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम ट्रेड जब तक लेते रहेंगे जब तक हमें OPEN INTEREST में कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद अगले ही 15 मिनट बाद यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिल गया, तो हम देखते हैं कि चार्ट पे कुछ ऐसा कुछ हुआ है क्या। तो यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप हमें 945 के करीब देखने को मिला और 945 आपका यहाँ पे है। तो यहाँ पे अभी भी रेड कैंडल देखने को मिल रहा है, यानी अभी भी सेलर्स में स्ट्रेंथ अच्छा खासा बना हुआ है, तो यहाँ पे कोई घबराने वाली बात नहीं है। और यहाँ पे लगभग आपका 955 के करीब एक ग्रीन कैंडल भी फॉर्म हुआ है, लेकिन उस ग्रीन कैंडल में स्ट्रेंथ नहीं है, वो अपने प्रीवियस कैंडल को भी नहीं हरा पाया है, नहीं डिफीट कर पाया, तो उसमें ज़्यादा स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिल रहा। और यहाँ पे हम देखते हैं कि उसके बाद हमें लॉन्ग बिल्डअप भी देखने को मिल रहा है, लेकिन ऐसा कुछ हमें चार्ट पे नहीं दिख रहा जहाँ पे बायर्स के पास स्ट्रेंथ रहे। तो यहाँ पे हम ज़्यादा कुछ ट्रेडिंग डिसीजंस इनिशिएट नहीं करेंगे। उसके बाद आपका क्या हुआ, 9:10 से लेके 9:15 के बीच में हमारा क्या स्टार्ट हो गया, शॉर्ट अनवाइंडिंग स्टार्ट हो गया। यानी जिन लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट किया था वो यहाँ पे क्या करेंगे, वो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दिए हैं। उसके बाद अगर हम बात करें 10 ए एम से 10:15 ए एम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका क्या स्टार्ट हो गया, यहाँ पे आपका शॉर्ट अनवाइंडिंग स्टार्ट हो गया। यानी जिन लोगों ने पहले शॉर्ट किया था वो क्या कर रहे हैं, वो यहाँ पे मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं। और हमने भी शॉर्ट किया है इस लेवल के आसपास, यानी 9:30 से 9:45 के बीच में शॉर्ट किया है। तो क्या हमें भी यहाँ पे निकलना चाहिए? इसके लिए हम वापस से चार्ट पे आते हैं, क्या कुछ ऐसा बन रहा है जिससे हमें निकलना पड़ेगा। और ये बन रहा है आपका 10 ए एम के करीब। तो यहाँ पे अगर हम आते हैं 10 ए एम के करीब, तो यहाँ पे ऐसा कुछ हमें देखने को अभी तक नहीं मिल रहा है। यहाँ पे अभी भी सेलर्स में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। जैसे ही सेलर्स का स्ट्रेंथ कमजोर होगा यहाँ पे हम निकलने के बारे में सोचेंगे। और उसके बाद अगर हमने देखा है तो यहाँ पे 10:15 के करीब यहाँ पे क्या फॉर्म हुआ है, यहाँ पे आपका उससे पहले एक छोटा सा रेड कैंडल बना है, फिर आपका एक बिग ग्रीन कैंडल बन गया। और इसको अगर हम गौर से देखें तो ये आपका क्या पैटर्न फॉर्म किया है, ये आपका bullish engulfing candlestick pattern का फॉर्मेशन किया है। और bullish engulfing slightly positive candlestick है और यहाँ पे शॉर्ट जो की है वो प्रॉफिट भी बुक कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम भी क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करना प्रेफर करेंगे। और यहाँ पे हमारा जो प्रॉफिट बुकिंग होगा इसी लेवल के आसपास होगा, जो कि होगा आपका 38,740 के करीब। तो यहाँ पे हम 38,750 का लेवल ले लेते हैं, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे और हमने जो सेल किया था वो 38,900 करीब किया था, यानी यहाँ पे फ्यूचर्स में हमें लगभग 150 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा। और अगर हम ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शंस में भी हम स्लाइटली इन द मनी गए थे, यहाँ पे मुझे 100 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम OPEN INTEREST को देखते हुए अपना ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप फ्यूचर और ऑप्शंस जहां भी TRADE करते हैं ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। और इस ट्रेड में हम ज़्यादा कॉन्फिडेंस क्यों थे, क्योंकि अभी ट्रेंड निगेटिव है और यहाँ पे हम ट्रेंड के साथ जा रहे हैं। तो हमेशा आपको कोशिश करना है कि जो ट्रेंड है उसको फॉलो करना है। अगर हमें ऑप्शन चेन से या फिर चेंज इन OPEN INTEREST है कहीं कुछ बिल्डअप देखने को मिलता है बाई साइड की तरफ स्ट्रांग वाला, तभी हम ट्रेंड के अगेंस्ट जाएंगे, नहीं तो छोटे मोटे जो भी हमें बिल्डअप देखने को मिलता उसके बेसिस पे हम अगेंस्ट द ट्रेंड जाने की हिम्मत नहीं करेंगे। तो ये सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा, हम आगे भी इसको देखेंगे। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये डेटा आपको कहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। ये डेटा आपको Dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। आप Dhan में अपना ट्रेडिंग और Demat account फ्री में ओपन कर सकते हैं और फ्री में इस डेटा का एक्सेस कर सकते हैं। नहीं तो बाहर से अगर आप ये डेटा एक्सेस करेंगे तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने पड़ते हैं। लेकिन Dhan आपको ये सारा कुछ फ्री में दे रहा है, तो आप Dhan में फ्री में भी Demat account ओपन कर सकते हैं, कोई चार्जेस नहीं है। और लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पे आप क्लिक करके Dhan में अपना फ्री में डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं और इस डेटा का आप फ्री में एक्सेस करके अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं, अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं with extra piece of information जो कि जल्दी कोई ब्रोकरेज फर्म प्रोवाइड नहीं करता है। तो अगर आपको ये डेटा चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे क्लिक करके आप Dhan में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे हमें कहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिला, क्योंकि ट्रेंड निगेटिव है, हम शॉर्ट करने का अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे हमें 10:45 के करीब हमें शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा है और यहाँ पे अच्छा खासा शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आएंगे और 10:45 के करीब यहाँ पे देखना चाहेंगे। तो यहाँ पे अगर हम 10:45 के करीब देखें तो ये 10:35 हो रहा और 10:45 के करीब यहाँ पे आ गया। और उससे पहले अगर हम देखें तो यहाँ पे ये कैंडल, ये कैंडल, ये कैंडल, इन तीनों को अगर आप एक साथ देखो तो ये काफ़ी हद तक आपका इवनिंग स्टार कैंडल स्टिक का भी फॉर्मेशन किया। परफेक्ट तो नहीं है, लेकिन काफ़ी हद तक आप इसको इवनिंग स्टार बोल सकते हैं, जो कि हमें निगेटिव हिंट देता है। तो हम यहाँ पे भी ट्रेड कर सकते थे कैंडल स्टिक के बेसिस पे, लेकिन अगर हमने चेंज इन OPEN INTEREST को देखा तो हमें ट्रेड करने को इस लेवल के आसपास बोल रहा है। और ये लेवल कौन सा है, इस लेवल की अगर हम बात करें तो ये लेवल आता है 38,650 के करीब। तो यहाँ पे हम 38,650 के करीब अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ ट्रेड लेंगे। फ्यूचर्स में ऑप्शंस की बात करें तो 38,700 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई करना प्रेफर करेंगे। तो ऑप्शंस में आप ये ट्रेड ले सकते हैं और फ्यूचर्स में आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं। टारगेट प्राइस क्या होगा, जो हमारा साइकोलॉजिकल लेवल है 38,500, यानी यहाँ पे भी हम डेढ़ सौ पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए फ्यूचर्स में जाएंगे। ऑप्शंस की बात करें तो स्लाइटली इन द मनी है, ऑप्शंस में हमें 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा अगर ये 38,500 के लेवल पे आता है तो। और साथ ही साथ हम OPEN INTEREST के बिल्डअप को भी देखना चाहेंगे। तो आपका 11 एम से 11:15 शॉर्ट बिल्डअप है, तो हमें ज़्यादा कोई देखने की जरूरत नहीं है, प्राइस आपका नीचे जाता हुआ ही दिखेगा। फिर आपका 11:15 से 11:13 के करीब लॉन्ग बिल्डअप स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे हम एक बार चार्ट पे आना चाहेंगे 11:15 के आसपास। तो यहाँ पे अगर हम 11:15 के करीब देखते हैं तो यहाँ पे ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया है और उससे पहले हमारे लेवल को भी इसने आसानी से हिट कर दिया, यानी 38,500 का लेवल आसानी से हिट हो गया और उससे नीचे 38,400 करीब TRADE कर रहा है। तो यहाँ पे हम चाहे तो प्रॉफिट बुक करके पहले भी निकल सकते थे या नहीं तो वेट कर सकते थे। और यहाँ पे अगर आप वेट करेंगे तो वापस से हम इस लेवल करीब निकलेंगे जो कि आपका होगा 38,450 के आसपास। तो यहाँ पे अगर हम वेट करते हैं तो 50 पॉइंट का और ज़्यादा प्रॉफिट हमें मिल जाएगा, नहीं तो हम 150 पॉइंट लेके सफिशिएंट अपना प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे जो OPEN INTEREST का बिल्डअप हो रहा है उसको देखते हुए यहाँ पे हम अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले रहे हैं, जो कि काफ़ी हद तक आपको मैक्सिमम टाइम एक्यूरेट साबित होता हुआ दिखेगा। जब मार्केट आपका एक रेंज पकड़ लेगा उस टाइम पे इसके बेसिस पे TRADE करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन जब मार्केट में कोई भी डायरेक्शन हो, चाहे ऊपर हो या नीचे हो, तो फिर इसके बेसिस पे आसानी से TRADE किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे हम और नीचे साइड की तरफ आते हैं, देखते हैं शॉर्ट बिल्डअप और कहाँ पे बन रहा है। तो यहाँ पे हमने देखा कि 1:45 पीएम के आसपास यहाँ पे हमें शॉर्ट बिल्डअप होता हुआ दिखा है और अच्छा खासा शॉर्ट बिल्डअप बना है, तो 145 के करीब यहाँ पे हम आना चाहेंगे। तो यहाँ पे हमने आसानी से TRADE इनिशिएट कर लिया। हम पहले लगभग 2 आवर में 150 पॉइंट पहली बार सेल करके और 150 पॉइंट फिर दूसरी बार सेल करके प्रॉफिट बना लिया, यानी 300 पॉइंट का प्रॉफिट हमने फ्यूचर्स में बना लिया। ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शंस में भी 200 पॉइंट का प्रॉफिट बनाया जा सकता था, क्योंकि हम हमेशा इन द मनी ऑप्शंस में TRADE करते हैं जहां पे हमें अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिलता है ऑप्शंस के प्रीमियम में भी। अब यहाँ पे हम बात करें 1:45 पीएम के करीब, 1:45 पीएम के करीब अगर हम बात करें तो ये आपका यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा है और प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करेंगे और उसके बाद आपका एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो गया, तो थोड़ा सा तो यहाँ पे अगर हम चार्ट पे देखें तो 145 आपका जो होगा, ये आपका 135 है, टू कैंडल बाद यहाँ पे आपका 145 के करीब हो गया। यानी यहाँ पे हमें शॉर्ट बिल्डअप तो देखने को मिल रहा, लेकिन सेलर्स में उतना स्ट्रेंथ नहीं देखने को मिल रहा, यानी उतना स्ट्रांग रेड कैंडल नहीं है। यानी हमें कैंडल के स्ट्रेंथ को भी चेक करना पड़ेगा, सिर्फ हम OPEN INTEREST बिल्डअप के बेसिस पे TRADE इनिशिएट नहीं कर सकते। इसलिए हमें TRADE करने के लिए किसी एक पे भरोसा नहीं करना होगा, दो तीन फैक्टर को इंक्लूड करना होगा। तो यहाँ पे हम अभी TRADE इनिशिएट नहीं करेंगे, हम थोड़ा सा वेट करेंगे, कोई स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनेगा तब हम TRADE करेंगे। उसके बाद देखिए मेरा शक सही साबित हुआ, स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल यहाँ पे फॉर्म होता हुआ दिख गया। तो यहाँ पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, वापस से हम यहाँ पे आ जाएंगे, देखेंगे शॉर्ट बिल्डअप कहाँ पे हुआ है। वापस से शॉर्ट बिल्डअप आपका हुआ दोबारा 2:15 पीएम के करीब। तो यहाँ पे हम 2:15 पे आना चाहेंगे।
और 215 के करीब अगर हम बात करें तो ये इसके करीब यानी 38,520 के आसपास यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पे भी हम शॉर्ट बिल्डअप नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे हम इंतजार करेंगे 38,500 का लेवल ब्रेक होने का। ये ब्रेक होगा तभी हम यहाँ पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और उसके बाद देखिए अगले पाँच मिनट में ही यहाँ पे इसने क्या किया, 38,500 के लेवल को ब्रेक किया। जैसे ये लेवल ब्रेक होगा हम इस लेवल के आसपास ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। 38,400 करीब हमारा एसएल रहेगा 38,500, 100 पॉइंट का एसएल। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम आसानी से 38,300, 38,200 और 38,000 तक के लेवल के लिए भी ग्रेजुअली जा सकते हैं। तो एटलीस्ट जितना एसएल है उतना टारगेट प्राइस यहाँ पे हमारा फर्स्ट बनता हुआ दिख रहा है, फिर दूसरा नीचे है। तो इस तरीके से हम ग्रेजुअली जाते रहेंगे और यहाँ पे भी हम देखते रहेंगे कुछ क्या चेंजेस हुआ। शॉर्ट बिल्डअप कंटिन्यू है 2:45 पीएम तक और यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप हमें देखने को मिला 2:45 से। तो यहाँ पे हम देखेंगे 2:45 के बाद क्या कुछ हुआ है। 2:35 है, 245 यानी 245 के बाद भी यहाँ पे सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू है। तो यहाँ पे हमें ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं कि 245 से लेके 3 पीएम के बीच में लॉन्ग बिल्डअप हुआ है, तो 3 पीएम तक अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आपका रेड कैंडल ही फॉर्म कर रहा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। लेकिन 3 पीएम के बाद यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला है, एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल देखने को मिला जो कि रेड कैंडल के बॉडी को टोटली ओवरटेक करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे हम अच्छे खासे प्रॉफिट में हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करना प्रेफर करेंगे। और हमने यहाँ पे सेल किया था कितने पे, 38,400 के लेवल पे सेल किया था और अभी ये 38,250 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। यानी यहाँ पे मुझे फिर से 150 पॉइंट का प्रॉफिट ही मिलता हुआ दिख रहा है। और ऑप्शंस की बात करें तो 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा अगर आप यहाँ पे 38,500 जो स्लाइटली इन द मनी है उसके पुट ऑप्शंस को अगर आप बाई करना प्रेफर करते हैं तो। इस तरीके से हम चेंज इन OPEN INTEREST में जो बिल्डअप बन रहा है उसके बेसिस पे ट्रेडिंग इनिशिएट कर सकते हैं। Dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जो यूनिक फीचर दिया गया इसके बेसिस पे हम अपना ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को और इंक्रीज कर सकते हैं। तो आप इसके बेसिस पे इस तरीके से ट्रेडिंग कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए सही साबित होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो आगे अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।